नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। केजरीवाल जी हर दिन नया एक ड्रामा कर रहे हैं और अब उन्होंने ड्रामा करते हुए तो हद पार कर दी। Manish Sisodia ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके यह कहा था कि केजरीवाल की भारतीय जनता पार्टी के नेता हत्या करवा सकते हैं। केजरीवाल जी ने भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाया, लेकिन उन्होंने प्रधानमंत्री को भी घेरा और उन्होंने कहा कि कहते हैं प्रधानमंत्री 18 घंटे काम करते हैं, लेकिन वो 18 घंटे केवल यह सोचते हैं कि केजरीवाल और उसके नेताओं को कैसे जेल में डाला जाए। वो ये कह रहे हैं और गंभीर आरोप लगा रहे हैं कि Manish Sisodia के ऊपर CBI का जो केस दर्ज हुआ है, इसमें पर्सनली Modi जी ने आदेश दिए थे कि कुछ भी हो Manish Sisodia को जेल में डालो। सवाल यह उठता है कि केजरीवाल को यह कैसे पता लगा कि Modi जी ने किसी आदमी को पर्सनली आदेश दिए हैं। दूसरी बात, मान लीजिए Modi जी ने किसी को पर्सनली आदेश दिए हैं और उस आईएएस अधिकारी ने केजरीवाल जी को बता दिया कि साहब मुझे आदेश दिए थे, तो सवाल यह भी है कि अगर पर्सनली एक देश का प्रधानमंत्री किसी एक उप मुख्यमंत्री या छोटे से पार्टी के नेता को जेल में डालने को कहे तो वो कैसे जेल के बाहर रह सकता है। Modi जी के पास अपार शक्तियां हैं, उनके पास ऐसी एजेंसियां हैं कि जो एक साल तक तो यही पता नहीं लगने देंगी कि जेल में कौन सी में बंद है। बहुत सारे ऐसे केस हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस की सेवाएं ले लें अगर Modi जी, कुछ भी नहीं करना, Modi जी तो बहुत बड़े नेता हैं। योगी जी अगर, अगर केवल योगी जी ये तय कर दें और अपनी पुलिस को आदेश दे दें कि Manish Sisodia, केजरीवाल ये जेल में जाने चाहिए, तो आप देखें 24 घंटे नहीं बीतेंगे, ये दोनों जेल की सलाखों के पीछे जाएंगे। केस क्या होगा, चार्जशीट कब दाखिल होगी, कब ये जेल से बाहर आएंगे, ये कहना अभी बहुत दूर की बात है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी इस तरह की ओछी राजनीति करती नहीं है। वो एक देशभक्त और अनुशासित पार्टी है। वहां इस तरह से विरोधियों की को कुचला नहीं जाता। अगर ऐसा होता तब फिर वो आज तक जो ये विरोधी पार्टियां सड़कों पर उतरकर रोज Modi को गाली देती हैं, ये तो जेल के बाहर होते ही नहीं। केजरीवाल कौन है? एक नई उभरी छोटी सी पार्टी। लेकिन इस देश के अंदर तो बहुत बड़े-बड़े लोग ऐसे हैं जो Modi जी की जड़ों को काटने में पिछले कई साल से लगे हुए हैं। कितनी भयंकर भयंकर गालियां दे दी। कौन है भाई?
Modi बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी अन्याय और अत्याचार नहीं करते, सच का साथ देते हैं, सच पर चलते हैं। अगर इसी की जगह केजरीवाल जी, मैं दावे से कह रहा हूं कि यदि 2024 में योगी जी को इनकी जगह पीएम बना दिया जाए और फिर आप गाली देकर देखना कि योगी योगी कुछ भी कह देना, तो आपको पता लगेगा कि जिसके पास ताकत होती है सत्ता की वो क्या कर सकता है। लेकिन आप आरोप लगा रहे हो Modi पे, क्योंकि आपको पता है Modi जी कुछ पलटकर जवाब नहीं देंगे। वो जवाब देने की जरूरत भी नहीं है, इसका जवाब देश की जनता देगी और अभी फिलहाल गुजरात की जनता देगी। गुजरात की जनता आपको इस बात का जवाब जरूर देगी जो आपने Modi पर ब्लेम लगाया है, जो आपने कहा है Modi 18 घंटे काम करते हैं, लेकिन वो 18 घंटे सुना है कि हमें जेल में डालने के लिए काम करते हैं। और आपने आगे कहा कि वो अगर 2 घंटे भी देश के हित के लिए काम कर लें तो देश कहां का कहां पहुंच जाएगा। इसका मतलब केजरीवाल जी ने सीधे सीधे Modi जी को दोषी ठहराते हुए यह सिद्ध कर दिया कि Modi कोई काम नहीं कर रहे, देश को आगे बढ़ाने के लिए वो कुछ नहीं कर रहे। इस तरह की बयानबाजी करके आपने Modi का अपमान नहीं किया, ये गुजरातियों का अपमान किया है। और गुजरात में आपकी फजीहत हो रही है। गुजरात में आप देख रहे हैं कि आपको कितनी सीटें मिल रही है, 2 सीटें मिलने का अनुमान आ रहा है और इसलिए शायद बौखला गए आप, पुराने उसी ढर्रे पर आ गए। कुछ दिन मौन थे कि भाई गाली ना दी जाए Modi को, लेकिन आप फिर से उसी ढर्रे पर आ गए। इसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ेगा। हालांकि आपको लग रहा है कि गुजरात तो गया, अब Modi को गाली दें ना दें इससे कोई फायदा नहीं पड़ता, लेकिन ये केजरीवाल जी के बारे में मैं बहुत जिम्मेदारी से बता रहा हूं कि केजरीवाल जी जो अब Modi जी को टारगेट कर रहे हैं, जो अब Modi पे हमलावर हो रहे हैं, जो पिछले एक साल से लगभग चुप थे, उनको लग रहा था कि गुजरात में यदि Modi का नाम लिया और Modi को गाली दी तो इसका परिणाम यह होगा कि जिस पार्टी ने भी Modi को गाली दी है, गुजरातियों ने उसके ऐसे जो होता है ना वोट का थप्पड़ मारा है कि वो भाग गए वहां से। तो इनको लगा कि गुजरात में पहले सरकार बना लेते हैं, Modi जी को एक साइड कर देते हैं। लेकिन अब गुजरात तो लग रहा है इनके हाथ से गया। तब इनको लगा अब तो दिल्ली की एमसीडी बची है, और दिल्ली की एमसीडी जो है वहां इनका वोट बैंक कौन है? वहां है बांग्लादेश के घुसपैठिए, वहां इनका वोट बैंक है रोहिंग्ये, वहां इनका बैंक है कट्टरपंथी सोच रखने वाले लोग, वहां जो इनका वोट बैंक है वो है सीएए के विरोध करने वाले लोग, वहां इनका वोट बैंक जो केजरीवाल जी का है वो है शाहीन बाग की दादियां, वहां जो इनका वोट बैंक है वो वो लोग हैं जो ताहिर हुसैन के साथ मिलकर के और दिल्ली के दंगे करा रहे थे और दिल्ली की सड़कों पर मौत का तांडव नचा रहे थे। और इसलिए केजरीवाल जी को लगा कि गुजरात तो गया, लेकिन अब एमसीडी को कब्जा लो। और जाते जाते एमसीडी को कब्जाने का एक ही फॉर्मूला है कि Modi को टारगेट करो। जितना Modi को गाली दोगे उतना दिल्ली के ये लोग जो मैंने गिनवाए अभी, शाहीन बाग की दादियाँ, सीए के विरोधी, ताहिर हुसैन के साथी और अमानतुल्लाह खान के एरिया के लोग और जो मैंने गिनवाए टुकड़े टुकड़े गैंग, ये सब लोग खुश होंगे जितना Modi को ये कोई भी गाली देता है। तो केजरीवाल जी को लगा कि अब Modi को टारगेट करो और इसलिए उन्होंने Modi को टारगेट किया है। वो Manish Sisodia के बारे में कहते हैं कि 800 CBI के अफसर, ईडी के अफसर Modi जी ने लगा दिए और चार महीने हो गए, वो एक भी सबूत नहीं खोज पाए। ये कौन बताता है केजरीवाल को कि 800 अफसर नियुक्त कर दिए? CBI और ईडी में 800 अफसर हैं क्या? ऑफिसर 800 हैं क्या? पहले यही पता कर लें केजरीवाल जी कि 800 का आंकड़ा कहां से आ गया उनके पास। दूसरी बात, अगर 800 नहीं केवल 8 CBI या ईडी, और लगा रहा हूं ओ आर, 8 CBI या ईडी के अधिकारियों को जो amit Shah जी हैं, पीएम तो बहुत दूर की बात है, amit Shah जी अगर ये कह दें किसी भी कीमत पर इनको जेल में डालना है तो एजेंसियों के लिए कोई मुश्किल काम नहीं होता। लेकिन आप एक सहानुभूति लेना, एक झूठ बोलना और एक अपराध को छुपाना, यह काम कर रहे हैं। आप कहते हैं Manish Sisodia का नाम नहीं है, उनको CBI ने क्लिन चिट दे दी। CBI कहती है हमने कोई क्लिन चिट दी नहीं है, चार्जशीट दाखिल की है जो पहले से गिरफ्तार किए हुए हैं। एक बाउंडेशन है एजेंसियों की कि 90 दिन के अंदर आपको एक चार्जशीट दाखिल कोर्ट में करनी होती है जिनको आपने गिरफ्तार किया है। तो वो 90 दिन हो रहे थे, इसके अलावा अभी सबूत जुटाए जा रहे हैं, पुख्ता सबूत जुटाए जा रहे हैं और इसलिए Manish Sisodia जी को एक सेकंड एप्लीकेशन में या चार्जशीट में दाखिल किया जाएगा। ये प्राइमरी है, इसके आगे चार्जशीट और भी कई दाखिल होंगी और ऐसे कई केसों में हुई हैं। तो CBI तो क्लिन चिट दे नहीं रही, आप ही अपने आप को क्लिन चिट दे रहे हैं। एक Satyendar Jain जी हैं, वो जेल में Massage कराते हैं तो कहते हैं physiotherapy हो रही है, वो वहां खाना खा रहे हैं तो कहते हैं साहब वजन कम हो रहा है। अब तो कोर्ट ने कह दिया कि आप जो ये व्रत के नाम पर, उपवास के नाम पर फल फ्रूट मंगा रहे हैं ना, ड्राई फ्रूट, फल, सब्जियां, ये नहीं चलेगा। बाकायदा जज साहब ने यह कहा है कि यह संविधान का उल्लंघन है, कैदी सब एक समान होते हैं और सबको एक ही मैनुअल के हिसाब से भोजन दिया जाता है, किसी को VIP भोजन नहीं मिलेगा, तो मन, इनको क्यों मिलेगा? लेकिन एक वीडियो और आ गई और उस एक वीडियो और में Satyendar Jain का खुलासा हुआ कि वो तो जेल सुप्रिंटेंडेंट के साथ बैठे हैं जो अब सस्पेंड हो चुके हैं। लेकिन सोचिए, जेल के एक सबसे बड़ा अधिकारी सुप्रिंटेंडेंट होता है, उसके साथ एक अपराधी बैठा है, मीटिंग कर रहा है, विचार विमर्श कर रहा है, ये तो मिली भगत है।
और इस मिलीभगत को मना कर रहे थे कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये सब पोल खुल रही है कि किस तरह का कारनामा ये aam aadmi party के लीडर कर रहे हैं। और टॉप लीडरशिप की बात देखिए आप कि उसमें केजरीवाल जी हैं, उसमें Manish Sisodia और सत्येंद्र जैन, तीन ही नाम तो ज्यादा हैं, तीनों कहीं ना कहीं लिप्त दिखाई देते हैं। केजरीवाल जी का डायरेक्ट कहीं इन्वॉल्वमेंट नजर नहीं आ रहा है, लेकिन जल बोर्ड का घोटाला उनके भी नाम पे आया क्योंकि वो चेयरमैन है जल बोर्ड के। हालाँकि अभी उसकी जाँच हो रही है कि उसमें केजरीवाल जी की कितनी इन्वॉल्वमेंट है, लेकिन जिस तरह से उन्होंने Modi जी को टारगेट किया है और Modi जी पर सीधे आरोप मढ़ा है कि Modi जी ने उनको जेल में डालने के लिए Manish Sisodia को और सीधे आदेश दिए थे। एक देश के प्रधानमंत्री पर इस तरह का आरोप लगाना बहुत गंभीर है, क्योंकि Modi एक भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता नहीं है, वो इस समय देश के प्रधानमंत्री हैं। तो मैं ये कहना चाहूँगा, भारतीय जनता पार्टी के जितने नेता हैं, ये जो गृह मंत्री amit Shah हैं और Modi जी, उनका पीएमओ, इस पर संज्ञान ले कि देश के प्रधानमंत्री की क्रेडिबिलिटी पर सवाल उठा है। अगर उनकी इस तरह से विश्वसनीयता पर कोई सवाल उठाएगा और इसका जवाब उसे नहीं दिया जाएगा तो पूरे देश और दुनिया में क्या मैसेज जाएगा कि शायद देश का प्रधानमंत्री जो Modi हैं उनके बारे में जो बातें हम सुनते और पढ़ते हैं वो सब झूठ है, वो तो सोकर जिंदगी गुजार रहे हैं या एक ही आदमी को और पकड़ने में लगे हुए हैं। तो ये सब चीजें बहुत भयंकर है, इन सब पर संज्ञान लेना चाहिए। लेकिन यहां आपको बता दूँ कि Manish Sisodia को भले ही अभी फौरी राहत मिली हो CBI से, लेकिन सत्येंद्र जैन को करारा झटका कोर्ट ने दिया है यह कहकर कि उनको अपनी मनपसंद का भोजन कतई नहीं मिलेगा, जेल मैनुअल के हिसाब से मिलेगा। और वहीं कोर्ट ने आपको बता दूँ कि कई सारे अब तक अधिकारी जिनकी संख्या लगभग 26 है, जेल अधिकारियों को सस्पेंड किया है, जिनके बारे में यह जाँच में पता लगा था कि उन्होंने कहीं ना कहीं नियमों का उल्लंघन करके सत्येंद्र जैन को कोई लाभ दिया है। कुल मिलाकर के यह बहुत भयंकर खेल चल रहा है कि आप देश के प्रधानमंत्री पर सवाल उठाएँ, CBI पर सवाल उठाएँ, ईडी पर सवाल उठाएँ, क्योंकि इससे देश की जनता बड़ी कंफ्यूज है कि हमारे देश की जो एजेंसियाँ हैं क्या ये वाकई में इस तरह से अपराध करने वालों के साथ पक्षपात करती हैं? क्या ये प्रधानमंत्री और गृह मंत्री के कहने पर किसी निर्दोष को पकड़कर जेल में डाल देती है? सोचिए ये कितना भयंकर नैरेटिव चलाया जा रहा है। वंदे मातरम।